Hello friends, welcome back to my channel. I am Manoj Kumar और दोस्तों लगातार हम Oracle integration cloud OIC में हम लगातार नई नई चीज़ें सीखते जा रहे हैं और आगे बढ़ते जा रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें हम पीछे के सेशन में कर चुके हैं। बिना टाइम वेस्ट किए आज के सेशन की तरफ बढ़ते हैं और आज बात करने वाले हैं दोस्तों एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक की। और सच बताऊं तो टॉपिक एक नहीं है, बहुत सारे हैं। तो आज OIC के अंदर जो फंक्शंस होते हैं, देखिए फंक्शंस की और XSLT जो कंस्ट्रक्टर थे, कन्वर्जन थे, उनकी बातें हम पहले कर चुके हैं और नहीं भी किए तो हम धीरे-धीरे जब आगे बढ़ेंगे तो डेफिनेटली उनको हम करके देखेंगे और उन पे और ज़्यादा क्लैरिटी हमें आ जाएगी। बट आज मैं आपको OIC में जब डेवलपमेंट करते हैं, कोई integration बनाते हैं, तो कौन-कौन से फीचर्स मेरे पास अवेलेबल होते हैं। फीचर्स से मेरा मतलब है ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, तो उन ऑप्शंस की बात हम ब्रीफ में करेंगे, फिर उनके एक-एक करके लैब सेशन के अंदर एग्जाम्पल करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए, क्योंकि integration की बात कर रहा हूं तो बट ऑब्वियस से पहले integration पे मुझे आना पड़ेगा और integration पे आने के बाद मुझे क्रिएट करना पड़ेगा। एक integration क्रिएट करते हैं दोस्तों। क्रिएट करते वक्त सिंपली कोई भी ले लेता हूं, क्योंकि मैं तो जस्ट आपको समझाने वाला हूं अभी, तो ऐप ड्रिवन लो, शेड्यूल लो, डजेंट मैटर, मैं ऐप ड्रिवन ले रहा हूं और यहाँ पे एक्स एक्स ओवरव्यू लिख लेते हैं। ठीक है, कुछ नहीं करने वाले दोस्तों, इसमें हम कोई डेवलपमेंट नहीं करने वाले हैं, आपको बस ध्यान से समझना है। और देखिए ये पूछता ही है, स्टार्टिंग में पूछता ही है कि आप क्या करने वाले हो, नहीं करने वाले हो। तो भाई अभी के लिए इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ और कैंसिल, मैं कुछ नहीं बनाने वाला हूँ यहाँ पर। ठीक है, हॉरिजॉन्टल कर लेता हूँ, ये मेरे पास यहाँ पर आ गया, स्टार्ट और एंड। अब यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ दोस्तों इन वाले फीचर्स की। ये फीचर्स क्या है, जो राइट हैंड साइड में आपके पास ये बहुत सारी चीजें दी हुई हैं, ये फीचर्स क्या है और जब इस पर क्लिक करते हैं तो क्या चीजें खुलती हैं, इनकी बात करने वाला हूँ दोस्तों। आज बात करने वाला हूँ एक्शंस की, एरर हैंडलिंग की, लॉजिक्स की, कॉल्स की और थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो एंड की। थोड़ा सा इनको ब्रीफ कर लेते हैं और फिर दोस्तों जितना पॉसिबली हो सकेगा उनके एग्जाम्पल हम वन बाय वन करेंगे। कुछ चीजें डेफिनेटली ऐसी हैं जिनको हम वन बाय वन भी नहीं करेंगे, जब हम कॉम्प्लेक्स या थोड़े से बड़े अपने integration डिजाइन करेंगे उन केसेस में उन चीज़ों का यूटिलाइजेशन होगा, तो उन चीज़ों को वहां करके देखेंगे। और जो भी प्लेलिस्ट होगी, जब मैं आपको इनसाइड व्यू वाला एक्शन का या एरर हैंडलिंग का जो प्लेलिस्ट रिलीज करूंगा उसमें आपको फर्दर जो वीडियोस होंगे उनको मैं ऐड कर दूंगा। तो अभी सबसे पहले बात करते हैं Assign की कि Assign क्या है। हालांकि देखिए जो भी OIC के अंदर ये फीचर्स दिए हुए हैं इसको यहाँ पर बोलते हैं एक्शंस। ठीक है, एक्शंस पे जब जाते हैं तो एक्शंस पे जाने के बाद मेरे को बहुत सारे फीचर्स यहाँ दिखाई देते हैं। इनका मतलब क्या-क्या है, जब आप बड़े इंटीग्रेशंस बनाओगे डेफिनेटली वहां पर आपको ये सब देखने को मिलेंगे। तो देखने को मिलेंगे तो बट ऑब्वियस हमें उन्हें जानना भी चाहिए। तो देखिए सबसे पहले बात करूंगा Assign की। जब कभी भी देखिए हम थोड़ा सा मैं कोरिलेट भी करूंगा चीज़ों को, जब हम पीएल सीक्वल में कोई भी कोड लिखते थे दोस्तों, तो समटाइम्स क्या होता था, हम पीएल सीक्वल को कोई प्रोसीजर लिख रहे हैं या फंक्शन लिख रहे हैं, अनोनिमस ब्लॉक लिख रहे हैं, तो कुछ चीज़ें तो एज ए पैरामीटर हम इनपुट लेके आते थे जो हमारे डेफिनेशन में ऊपर ही होते थे कि हमारे प्रोसीजर के करली ब्रेसेस के अंदर ही वो इनपुट पैरामीटर्स होते थे। तो वो तो मैं अपने रेस्ट एपीआई से लेके आ जाता हूँ या अपने शेड्यूल प्रोसेस में पैरामीटर बना के ले आता हूँ। बट फिर क्या करते थे हम, डिक्लेरेशन सेक्शन के अंदर बहुत सारे वेरिएबल अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से डिफाइन करते थे, define in the sense declare करते थे। समटाइम्स डिक्लेरेशन के साथ में उसको हम Assign भी करते थे। तो दोस्तों यहाँ पे डिक्लेरेशन जैसी कोई चीज नहीं है, बट हाँ वेरिएबल को क्रिएट करना और वेरिएबल क्रिएटेड वेरिएबल में वैल्यू Assign करने का काम ये एक्स वाला जो एक्शन है ये करता है। इसकी बात करें दोस्तों, ठीक है। क्या करता है ये? हालांकि आप इस पर क्लिक करोगे तो डेफिनेटली बताता है क्या चीज है। ये बता रहा है, देखिए क्या बता रहा है, ये सिंपली बता रहा है assign value to variable using expression builder. हालांकि इससे मुझे डेफिनेशन मोटी मोटी समझ में आ गई, बट करता क्या है वो मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो एक वेरिएबल बनाना वो भी इसी के अंदर है, और उस बने हुए वेरिएबल को कोई वैल्यू Assign करना वो भी इस Assign के अंदर ही आती है, ठीक है। बी टू बी की बात अभी नहीं कर रहे हैं, बी टू बी का चलिए थोड़ा सा बता देता हूँ। यहाँ पे बी टू बी में ई डी आई डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है। E D I document most of the time मेरे जो फॉर्मेट्स होते हैं बैंक से रिलेटेड, बैंक की पेमेंट से रिलेटेड, या जो हम बैंक के साथ integration करते हैं उस टाइम पे ये E D I electronic data inter change वाला जो डॉक्यूमेंट है या फॉर्मेट है ये उस टाइम पर यूज होता है। तो some kind of B to B का जो यूज है वो मेरा उस टाइम पर आता है जब मैं बैंक के साथ कोई integration अपना बना रहा होता हूँ, तब ये आता है। तो डेफिनेटली इसको अभी नहीं करते, थोड़ा सा इसको एक्सप्लोर करेंगे और इसकी बात बाद में करेंगे। data stitch क्या है? data stitch पर भी एक्स लिखा हुआ है और इस पे भी एक्स लिखा हुआ है, लेकिन इस पे एक्स के साथ में यहाँ पर थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, एक्स के साथ में थोड़ा सा प्लस भी लिखा हुआ है। तो इसका मतलब क्या है भाई? इसका मतलब सिंपल है कि ये है मेरा ग्लोबल वेरिएबल को डिफाइन करना या उनमें वैल्यू Assign करना। मतलब चाहे वेरिएबल मुझे डिक्लेयर करना हो, बनाना हो, क्रिएट करना हो, या उस ग्लोबल वेरिएबल के अंदर वैल्यू डालनी हो, Assign करनी हो, दोनों case के लिए data stitch मेरा यूज होता है। डिफरेंस क्या है? बहुत सारे मेरे भाइयों के दिमाग में ये आ रहा होगा, यार सारे काम तो वेरिएबल से हो जाएंगे, फिर ये ग्लोबल वेरिएबल क्यों जरूरत है?
डेफिनेटली जब एग्जाम्पल करेंगे तो शायद और बेटर तरीके से क्लैरिटी आ जाएगी क्या है, बट हाँ बता देता हूँ। कई बार क्या होता है दोस्तों कि कोई एक स्कोप होता है, स्कोप इन द सेंस जब हम देखिए, क्योंकि जो लोग कोडिंग के बैकग्राउंड से, टेक्निकल बैकग्राउंड से, वो चीज़ों को शायद ज़्यादा अंडरस्टैंड करेंगे बजाय कि जो लोग सीधे-सीधे OIC पे आके चीज़ें सीख रहे हैं उनसे ज़्यादा। लेकिन उनके लिए भी हम कुछ ना कुछ ज़रूर बताएंगे। तो वेरिएबल तो क्या होते हैं, आपने कोई एक सर्कल लिया, चलिए मैं एग्जांपल के तौर पर आपको थोड़ा सा डायग्राम बना के बताता हूँ। मैं इसको यहाँ से इधर उठा के रख लेता हूँ और अभी स्टार्ट है तो एक स्टार्ट पॉइंट जल्दी से फास्ट में स्टार्ट पॉइंट बनाया तो हालांकि उसका कोई यूटिलाइजेशन नहीं होने वाला है। टेस्ट लिख रहा हूँ दोस्तों, नेक्स्ट कर रहा हूँ और टेस्ट लिख रहा हूँ, नेक्स्ट कर रहा हूँ, नेक्स्ट कर रहा हूँ, डन कर रहा हूँ। कुछ नहीं करें। देखिए एक ही छोटा सा integration जिसका कोई यूटिलाइजेशन नहीं है वो आ गया, ये आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर लेट से मैं एक चीज यहाँ पर ऐड कर देता हूँ, एग्जाम्पल दे रहा हूँ दोस्तों, एक स्कोप लेते हैं, ये मैंने एक स्कोप यहाँ पर ड्रॉप कर दिया। आप देखिए इससे आपको आइडिया लगेगा। लेट से इस वाले लाइन पर, या ये जो बस है, मैं कई बार बस बोल देता हूँ, कई बार लाइन बोल देता हूँ, आपको समझने से मतलब है। ये जो एरो की की लाइन हो रही है, लेट से मैंने यहाँ पर कोई वेरिएबल बनाया यहाँ पर, तो उसको मैं कहाँ यूज कर सकता हूँ, उसको मैं कहाँ यूज कर सकता हूँ, उसको इस पूरी लाइन पर कहीं भी यूज कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन एक वेरिएबल मैंने इसके अंदर बनाया, एक वेरिएबल मैंने यहाँ पर बनाया अंदर, तो क्या उस वेरिएबल को बाहर यूज कर सकता हूँ? बिल्कुल नहीं यूज कर सकता हूँ दोस्तों। कोई स्कोप देखिए, स्कोप क्या है, कई बार जब आप फाइल बेस कुछ काम करोगे या कोई लूपिंग बेस कुछ काम करोगे तब आपको स्कोप की कहानी समझ में आएगी। स्कोप को भी हम आगे जरूर देखेंगे, बट इसके अंदर डिफाइन किए हुए वेरिएबल्स को, कौन से, ये वाले वेरिएबल्स कहाँ गए मेरे, अरे बाबा ये ये जो Assign से जो मैं वेरिएबल्स क्रिएट करूंगा वो वेरिएबल का स्कोप केवल इस बकेट के अंदर होगा, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर होगा। लेकिन अगर इसी के अंदर मैं data stitch को यूज करके यहां पर अपना ग्लोबल वेरिएबल डिफाइन कर दूं या Assign कर दूं उसमें कोई वैल्यू, तो वो इस स्कोप के बाहर भी मुझे यूज में आएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अभी बस इतना ही समझना है कि वेरिएबल मुझे कहीं भी सीधे सीधे, जब तक कोई एरिया, स्पेसिफिक एरिया नहीं मिल रहा, काइंड ऑफ ये देखिए वेरिएबल मेरा इसके अंदर भी यूज हो जाएगा, बट इसके अंदर डिफाइन किया हुआ वेरिएबल मैं बाहर नहीं यूज कर सकता। बट ग्लोबल वेरिएबल बजाय यहाँ बनाऊं, चाहे अंदर बनाऊं, चाहे इधर बनाऊं, कहीं भी बनाऊं, ग्लोबल वेरिएबल को मैं हर जगह से यूज कर सकता हूँ, ठीक है। हालांकि देखिए ग्लोबल वेरिएबल को क्रिएट करने के लिए एक छोटी सी चीज आपको यहाँ ध्यान देनी है। मैंने बताया कि वेरिएबल बनाते हो तो बना भी इसी से सकते हो और Assign भी इसी से कर सकते हो, बट ग्लोबल वेरिएबल के case में ग्लोबल वेरिएबल आप यहाँ पर वैल्यू उसमें Assign कर सकते हो, केवल असाइनमेंट कर सकते हो। यहाँ से क्रिएट कहाँ से करोगे, जस्ट उसके नीचे ये एक्स लिखा हुआ है, ग्लोबल वेरिएबल आता है। जब हम इसके ऊपर एरो की लेके जाते हैं, हम ग्लोबल वेरिएबल इस पर क्लिक करके यहाँ पर आता है ऐड वेरिएबल। यहाँ पे जो भी ऐड वेरिएबल करेंगे, जो भी वेरिएबल बनाएंगे वो मेरा ग्लोबल वेरिएबल बनेगा। हालांकि सारी चीजें करके देखेंगे, अभी बस हम कितने एक्शंस हैं, क्या यूज है वो समझना चाह रहे हैं, सो that हम टाइमली जिन चीज़ों की जरूरत पड़े उनको उस टाइम पर यूज कर सकें। तो यहाँ पर लोकल वेरिएबल Assign भी होंगे, लोकल वेरिएबल क्रिएट भी होंगे, बट data stitch में केवल ग्लोबल वेरिएबल के अंदर वैल्यू Assign होगी, अपेंड होगी और डिलीट होगी या रिमूव होगी, लेकिन क्रिएट होगा ग्लोबल वेरिएबल मेरा इस वाले एक्स से, बाहर से। दो चीज समझ में आ गई। बी टू बी की बात हम अभी नहीं कर रहे हैं, जितना बता दिया उतना ही ठीक है। लॉगर क्या है? लॉगर इज नथिंग दोस्तों, जैसे हम लॉग क्रिएट करते हैं, लॉग किसी भी अपने प्रोग्राम के अंदर लॉग क्रिएट करते हैं कि मेरा प्रोग्राम कहाँ तक पहुंच गया, कहाँ तक नहीं पहुंचा। लॉगर को यहाँ पे भी ड्रॉप कर सकता हूँ, यहाँ पे कोई मैसेज डाल सकता हूँ, कोई भी टेस्ट मैसेज में कुछ भी लिख सकता हूँ, ठीक है। और कहीं और भी, अभी बस मैं आपको फास्ट वे में कई बार चीजें करके दिखा रहा हूँ। यहाँ लॉगर डाल दिया, भाई यहाँ पे भी लॉगर डालना चाहता हूँ तो यहाँ पे भी लॉगर डाल सकता हूँ। लॉगर मैं अपनी हर स्टेज पे डाल सकता हूँ जहाँ पे भी मुझे चाहिए, और वहाँ पे कोई भी मैसेज जो मैं प्रिंट कराना चाहता हूँ, दिखाना चाहता हूँ, और केवल मैसेज नहीं दोस्तों, मैसेज के साथ में और भी चीज़ें, काइंड ऑफ यहाँ पहले क्या वेरिएबल दिया था, आगे पीछे क्या मैसेज दिए थे, कॉन्कैट कर सकते हैं, अपने फंक्शंस यूज कर सकते हैं। तो लॉगर बेसिकली यूज होता है मेरा किसके लिए, लॉगिंग करने के लिए, लॉग क्रिएट करने के लिए, मैसेजिंग करने के लिए। मैसेजिंग वो मैसेज नहीं है, मैसेजिंग मतलब अपने प्रोग्राम में किस स्टेज तक प्रोग्राम चल गया है, क्या मैसेज आ गए हैं, क्या एरर आई है, वो सब एरर के लिए अलग है। अगर कोई आप मैसेज ही ऐसा लिख रहे हो एरर आइडेंटिफाई करने के लिए, तो वो मैसेजिंग के लिए बेसिकली मेरा लॉगर यूज होता है। इतनी बात क्लियर हो गई। उसके बाद क्या है, mapper. Mapper आपको शायद पता ही है, मैंने छोटे-छोटे integration जो आपको करके दिखाए अभी तक, हालांकि integration पे मैंने <clears throat> फोकस करने के लिए मना किया है, बट mapper का काम सिंपल ही है, लेफ्ट से आने वाली, देखिए अभी मेरा mapper मैंने क्रिएट नहीं किया, लेफ्ट से आने वाली कोई भी वैल्यूज, लेट से एग्जांपल मानते हैं ये मेरा mapper है, लेफ्ट में कुछ भी आ रहा है, राइट में क्या पास हो रहा है, उसकी मैपिंग जो रखता है वो मेरा mapper रखता है दोस्तों। तो mapper हम अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से भी कभी भी क्रिएट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। नोट क्या है, देखिए नोट में और लॉगर में थोड़ा सा डिफरेंस है। लॉगर में हम फंक्शंस भी यूज कर सकते हैं, किसी फंक्शन के साथ कुछ कॉन्कैट कर सकते हैं, कुछ कोई और कुछ काम कराना चाहते हैं, कुछ प्लस माइनस कराना चाहते हैं, सारी चीजें हम लॉगर में करा सकते हैं। बट नोट में सिंपल दोस्तों केवल और केवल नोट के लिए, केवल मैसेज नोट लिखने के लिए मेरे पास यहाँ पर आता है कि आप सिंपली कोई डिस्क्रिप्शन, कोई नोट जो लिखना चाहते हो आप लिख सकते हो, केवल नोट में ये फायदा है, ठीक है।
नोटिफिकेशन क्या है? नोटिफिकेशन सिंपल है, send a notification email to relevant user at a specific point in the execution of an integration. You can set the to और from and subject part in a email. तो ठीक है भाई, नोटिफिकेशन में ज़्यादा नहीं जाते। किसी भी प्रोग्राम के कंप्लीट होने पर अगर कोई मेल करना है किसी को, किसी को बताना है, कुछ करना है, वो हम नोटिफिकेशन से कर सकते हैं through sending a mail. Stage file क्या है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। स्टेज फाइल इतना इंपॉर्टेंट है कि मैं आपको बता नहीं सकता। स्टेज फाइल का यूज आपको मेनली आएगा कब, जब आप फाइल बेस्ड कुछ चीजें करेंगे। अब यहाँ पे लिखा भी है process files in an integration, the stage file action can process each file downloaded by FTP adapter. The stage file action can read, bracket में remove and trailer, write zip, unzip and list file in a staged location known to Oracle integration. ठीक है भाई, डेफिनेशन बता दिया, जो भी कुछ इसके बारे में बता दिया, बट हिंदी में और इन जनरल समझ लो, स्टेज फाइल एक ऐसा फीचर है जिसको यूज करके मैं एक टेम्परेरी स्पेस के अंदर अपना फाइल बेस कई सारे काम कर सकता हूं। जैसे लेट से कोई फाइल को कहीं से डाउनलोड करके, मान लीजिए मेरे को तीन फाइलें अलग-अलग लोकेशन से लानी है और लाने के बाद वो जिप करनी है फॉर एन एग्जांपल, तो मैं क्या करूंगा, कोई तो एक ऐसी रिपोजिटरी होगी जहां से तीनों जगह से मैं अपनी फाइल को ला पाऊं, अपनी फाइल को तीनों रिपोजिटरी से ला पाऊं और लाने के बाद उनको फाइनली जिप कर पाऊं। तो ये मैं कहाँ करूंगा, ये एक्चुअली मैं करता हूं स्टेज फाइल के फीचर को यूज करके। एक टेम्परेरी, जब भी स्टेज फाइल यूज करूंगा तब सिस्टम ऑटोमेटिकली एक टेम्परेरी डायरेक्टरी, एक टेम्परेरी, अ, मेमोरी एलोकेट कर देता है, जहां पर मैं फाइल से रिलेटेड कई सारे अपने काम कर पाता हूं, फाइल्स को जिप कर पाता हूं, फाइल को अनजिप कर पाता हूं, फाइल्स को एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पे डाउनलोड कर पाता हूं, फाइल को राइट कर पाता हूं, बहुत सारी चीजें कर पाता हूं स्टेज फाइल को यूज करके। तो स्टेज फाइल है, नाम में ही आ रहा है फाइल, तो बट ऑब्वियस है भाई जब भी फाइल का फीचर यूज करके दिखाऊंगा तो डेफिनेटली स्टेज फाइल भी आपको दिखाऊंगा। वेट क्या है, देखिए वेट क्या है, वेट में लिखा हुआ है delay in execution in integration to specific period of time. अगर आपको ये पता है कि कहीं पर मुझे इस तरीके का integration लिखना है जहां पर मुझे वेट करवाना है, फोर्सफुली वेट कराना है, तो मैं ये फीचर यूज कर सकता हूं और अपने integration को कुछ टाइम के लिए वेट करवा सकता हूं। तो ये तो मेरे एक्शंस हुए जिसमें से हम बहुत सारे करके भी देख लेंगे अभी लैब सेशन के अंदर। एरर हैंडलिंग क्या है, भाई थ्रो न्यू फॉल्ट और रीथ्रो फॉल्ट, भाई दोनों के दोनों हम सच बता रहे हैं तब करेंगे जब हम कोई बड़ा या थोड़ा कॉम्प्लेक्स सा integration बनाएंगे, जहां पर एक्चुअली fault handler की कहानी होनी चाहिए। बेवजह fault handler लगाने से मेरे सिस्टम स्लो हो जाते हैं दोस्तों, ठीक है। तो fault handler करता क्या, मैं सिंपल बताता हूँ। आप जब कभी भी कोई भी प्रोसीजर या पैकेज लिखते हो या कोई अनोनमस ब्लॉक लिखते हो तो आप क्या करते हो, आप वहां पर एक एक्सेप्शन लिखते हो। लेट से आपने चार लाइन का कोड लिखा और उस कोड के तुरंत बाद, बिगिन एंड के तुरंत बाद आपने एक एक्सेप्शन लिखा और उस एक्सेप्शन में आपने जो भी एक्सेप्शन है, जो भी एरर आया उसको हैंडल कर लिया। तो ये जो फॉल्ट है, फॉल्ट नाम से ही समझना है आपने कि फॉल्ट का मतलब क्या है। देखिए यहाँ पे डेफिनेशन आपको मिल जाएगी, generate an error, configure a code, reason, detail and skip condition for that error at a certain point during the execution of a integration. किसी भी टाइम पे integration के एग्जीक्यूशन के टाइम पे आपको लग रहा है कि भाई यहाँ पे कोई एक्सेप्शन आने के चांस है, आप लेट्स लीजिए कोई डिवीजन करते हो या कहीं पर एक ऐसा प्रोग्राम चलाते हो कि किसी एफटीपी से आपको पता है कि यहाँ से फाइल आएगी तब आगे का प्रोसेस चलेगा, लेट से वहाँ फाइल नहीं आई तो एक एक्सेप्शन आ गया, ठीक है। तो इस तरीके के जो होते हैं, लेट से आप किसी नंबर को जीरो से डिवाइड करते हो या कुछ इस तरीके की कैलकुलेशन अपने integration में करा रहे हो तो वहां पर एक्सेप्शन आएगा। तो ऐसी चीजों के लिए आपका integration क्या करे, उसके लिए दोस्तों हम ये हैंडलर, fault handler जो है, ये एरर हैंडलिंग वाले जो fault handler है, इनको यूज करते हैं, ठीक है। एक होता है थ्रो न्यू फॉल्ट, एक होता है रीथ्रो फॉल्ट, एक होता है ग्लोबल फॉल्ट। तो फॉल्ट से मतलब है सिंपल है, हम कहते नहीं है कई बार कि यार ये बाइक नहीं चलती है, इसमें देख के बताओ भाई क्या फॉल्ट आ गया। तो ये वही फॉल्ट है कि फॉल्ट को पकड़ना और उस फॉल्ट के पकड़ने पे करना क्या है, वो चीज मुझे अपने fault handler में डिजाइन करनी पड़ती है। लॉजिक क्या है, logic, logic simple, for each पता है भाई loop चलाना है, फॉर ईच के हिसाब से चला सकते हैं। पैरेलल, पैरेलल का मतलब है किसी एक नोड से पैरेलल आपको दो प्रोसेस रन करने हो। जैसे लिखा है define branches to run two और मोर एक्शंस इन पैरेलल। आप चाहते हो कि जब भी इस वाली लोकेशन पे फाइल आए तो पैरेलली दो अलग-अलग लोकेशन पे वो फाइल मेरी सिंक अप हो जाए। उस तरीके की कहानी के लिए मैं पैरेलल वाला अपना जो लॉजिक है उसको यूज करता हूँ। स्कोप, स्कोप मैंने आपको पहले ही बताया कि स्कोप मेरा हमेशा उस case में यूज में आता है जब मुझे पता है कि भाई जो आ, काम मैं करवा रहा हूँ उसमें कुछ ना कुछ एरर भी आ सकती है। स्कोप लिखूंगा तभी दोस्तों स्कोप का देखिए हैंडलर भी होगा, यहीं कहीं पे scope handler, देखिए fault handler, जब स्कोप बनाऊंगा तभी उसका fault handler भी बनाना पड़ेगा। ये fault handler वही है दोस्तों जो मैंने अभी अभी आपको इधर बताए।
ठीक है। तो स्कोप बेसिकली कुछ नहीं है, एक ऐसा वर्क, एक ऐसा टास्क जिसमें आपको ये पता है कि इस टास्क को करने का एक स्कोप है और इस स्कोप में कोई एरर आने की अगर चांस है तो उस चीज को मैं स्कोप में डालता हूँ। मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसे टास्क मैं फाइल बेस्ड इंटीग्रेशंस में करता हूँ, but not only file integration, sometimes depending upon your business requirement we can create a scope, right. हालाँकि डेफिनेशन आप यहाँ से भी पढ़ सकते हैं, विजिबल हो रही है। SWITCH क्या है? SWITCH भाई पहले भी देख चुके हैं और वैसे भी बता दूं, SWITCH सिंपल CASE के तरीके से, IF ELSE के तरीके से काम करता है, कंट्रोलिंग स्टेटमेंट है मेरा। वाइल क्या है भाई? फॉर ईच और वाइल मेरे loop है, फॉर ईच मेरा फॉर loop हो गया और वाइल मेरा while loop हो गया, ठीक है, इतना भी मुझे पता है। कॉल क्या है और जावा स्क्रिप्ट, तो भाई जावा स्क्रिप्ट तो नाम से ही पता लग रहा है कि कहीं पर जावा स्क्रिप्ट का कोई फंक्शन ऐड करना है integration के अंदर तो भाई ये यूज करना पड़ेगा, उसके अंदर स्क्रिप्ट लिखनी पड़ेगी और उसको यूज करना पड़ेगा। Integration, एक ही integration के अंदर आप चाहते हो दूसरा integration कहीं से कॉल हो जाए जो आपने ऑलरेडी बना रखा है, तो भाई उसके लिए कॉल को यूज करता हूँ, कॉल में जाके integration. अब ये एंड के अंदर क्या है, तो भाई देखो एंड कोई भी integration करोगे, जैसे यहाँ पे देखो एंड हो रहा है इस तरीके से, तो एंड के return feature, stop feature, fault return, call back. Call back क्या है बेसिकली? कॉल बैक है कि जब मैं कॉल बैक प्रोसेस कहाँ से, अपने सेस एनवायरनमेंट से मैं जब कॉल बैक प्रोसेस को डिजाइन करता हूँ, वहाँ पर मतलब सेस पर कोई एक्टिविटी कंप्लीट हुई और जैसे ही वो कंप्लीट हुई देन मेरा कॉल बैक ऑटोमेटिकली फायर होता है, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, डेफिनेटली इसको हम करके देखेंगे। अभी हो सकता है जो मैंने बताया उससे आपको समझ में ना आया हो, बट हाँ कॉल बैक हम जरूर से जरूर करके देखेंगे। देखिए यहाँ पे बताया हुआ end a process and return to the trigger. SaaS पर, oracle cloud पर कोई प्रोग्राम कंप्लीट हुआ एंड मैं चाहता हूं कि जब वो प्रोग्राम कंप्लीट हो देन मेरा ये काम हो OIC पर, तो कॉल बैक वहाँ से ट्रिगर करके लाएगा, पॉइंट को ट्रिगर करेगा मेरे OIC के अंदर। तो वहाँ से एक ट्रिगर पॉइंट बताएगा सिस्टम को कि सर्टेन प्रोग्राम मेरा कंप्लीट हो गया है, अब आपको नेक्स्ट चीजें करनी है। तो ये इन्वोक कराता है नेक्स्ट वाले मेरे integration को, नेक्स्ट जो भी स्टेप है उसको, और कहाँ से ट्रिगर पॉइंट बाहर से पकड़ के लाता है कॉल बैक के लिए। फॉल्ट रिटर्न इज नथिंग, जो fault handler हम लिखते हैं दोस्तों, fault handler जो हम लिखते हैं इसी में किधर से किधर को रिटर्न होना है ये फॉल्ट रिटर्न बताता है। रिटर्न इज नथिंग बट जिस तरीके का मैं अपना integration डिजाइन करता हूँ, एंड पॉइंट पर या तो स्टॉप होता है या रिटर्न होता है। तो भाई ये मेरे एंड पॉइंट है, एक्चुअली एंड ही लिखा हुआ है, एंड पॉइंट है।
सारी चीज़ें, जो जो चीज़ें होती हैं उन सारी चीज़ों का डिस्कशन हमने यहाँ पर कर लिया। अब होपफुली हम आगे बढ़ते हैं और अपनी लैब सेशंस की तरफ बढ़ते हैं, जहाँ पर इन सभी के, सभी मतलब जिनके पॉसिबल ही हैं, जैसे नोटिफिकेशन पॉसिबल है, स्टेज, वेट अभी मैंने यहाँ पर आपके लिए परफॉर्म नहीं किया, but other than wait and B to B हम सबका एग्जाम्पल देखेंगे। fault handler के एग्जाम्पल थोड़े से कॉम्प्लेक्स जहाँ फाइल बेस्ड integration आएंगे वहां देखेंगे, बट हाँ for each, scope, switch, while and parallel, इनका सब के एग्जाम्पल हम बहुत ही जल्द में आगे के सेशंस में देखने वाले हैं। तो होपफुली ये डिस्कशन जो है, जहां पर मोटा-मोटी ओवरव्यू हुआ हमारे क्या-क्या एक्शंस, क्या-क्या हैंडलर, क्या-क्या लॉजिक्स, क्या-क्या कॉल और क्या-क्या एंड पॉइंट हमारे पास अवेलेबल है OIC के अंदर। अगर दोस्तों यहाँ से आपको थोड़ी बहुत भी नॉलेज मिली हो, आपको थोड़ा बहुत भी यूटिलाइजेशन हुआ हो चीज़ों का, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और उन दोस्तों के साथ जरूर से जरूर शेयर करें जो OIC या फ्यूजन या cloud पर बेहतर तरीके से, इजी तरीके से चीज़ों को अंडरस्टैंड करना चाहते हैं। सो, अपनी रिक्वायरमेंट, अपने सजेशन अपने भाई तक इसी तरीके से पहुंचाते रहिए। फिर से मुलाकात होगी दोस्तों इन सभी एग्जाम्पल्स की लैब के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त। Thank you so much.